पीएम मोदी का एक महत्वपूर्ण दौरा शुरू होने जा रहा है सात से आठ जुलाई तक। दो दिन में चार राज्यों के दौरे पर पीएम नरेंद्र मोदी रहेंगे। इनमें से तीन चुनावी राज्य हैं, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और राजस्थान, वो जो इस साल के अंत में वहां पर चुनाव होने जा रहे हैं। साथ ही उत्तर प्रदेश का भी दौरा पीएम मोदी करेंगे। छत्तीस घंटों में पांच शहरों के करीब एक दर्जन कार्यक्रमों में शामिल होंगे पीएम मोदी। पचास हजार Crore की पचास परियोजनाओं का उद्घाटन या फिर आधारशिला रखेंगे। सात जुलाई को दिल्ली से रायपुर, ये उनका पहला कार्यक्रम है। रायपुर के अलावा गोरखपुर, वाराणसी, वारंगल और बीकानेर भी पीएम मोदी का जाने का कार्यक्रम है। रायपुर विशाखापट्टनम कॉरिडोर के छह लेन सेक्शन की आधारशिला भी इस दौरान रखेंगे। रायपुर में उनकी जनसभा भी होगी, जो माना जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी के चुनावी अभियान का शंखनाद होगा। गोरखपुर आएंगे, जहां पर कि गीता प्रेस के शताब्दी समारोह के कार्यक्रम में वे हिस्सा लेंगे और साथ ही तीन वंदे भारत ट्रेनों को भी हरी झंडी पीएम मोदी दिखाएंगे। साथ ही गोरखपुर रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास के कार्यक्रमों का जो काम है उनकी नींव भी पीएम मोदी रखेंगे। और गोरखपुर के बाद वो वाराणसी जाएंगे, जो कि उनका अपना संसदीय क्षेत्र है। वहां पर कई परियोजनाओं का उद्घाटन और आधारशिला रखेंगे। नए फ्रेट कॉरिडोर और वाराणसी जौनपुर फोर लेन का लोकार्पण भी उनकी ओर से किया जाएगा। साथ ही मणिकर्णिका और हरिश्चंद्र घाट, जो दो महत्वपूर्ण और बड़े प्रसिद्ध घाट हैं वाराणसी के, उनके पुनर्विकास के शिलान्यास का भी कार्यक्रम पीएम मोदी का है। आठ जुलाई को यानी अगले दिन वारंगल जाएंगे तेलंगाना के और वहां पर नागपुर विजयवाड़ा कॉरिडोर का शिलान्यास करेंगे। वारंगल करीमनगर फोर लेन का शिलान्यास और वहां पर जनसभा का भी कार्यक्रम रखा गया है। बीकानेर में आएंगे इसके बाद और वहां पर अमृतसर जामनगर एक्सप्रेसवे का लोकार्पण किया जाएगा और वहीं पर green energy corridor phase one की इंटर स्टेट ट्रांसमिशन लाइन का लोकार्पण भी पीएम मोदी करेंगे। साथ ही बीकानेर का जो रेलवे स्टेशन बनने जा रहा है उसके पुनर्विकास का शिलान्यास भी करेंगे और वहां पर बीकानेर में उनकी एक जनसभा भी होगी। तो ये सारी तैयारियां हो रही हैं बीजेपी की अपनी दो हज़ार चौबीस के चुनाव के लिए।